ड्रेस है ये और ये thank you for watching the तो देखिए फ्रेंड्स, ड्रेस बनाने के लिए यहाँ पर मैंने एक पीस कट कर लिया है। टू पीस हमने कट किए हैं, एक ग्रे कलर का और एक येलो कलर का। तो ये हमारा ट्वेंटी ट्वेंटी इंच के और इधर से हमारी जो इसकी चौड़ाई है साढ़े पाँच इंच है, ठीक है। ट्वेंटी इंच का मैंने येलो कलर का और ट्वेंटी इंच का ग्रे कलर का पीस कट कर लिया है और इसे अब हमने जो है थ्री पार्ट्स में डिवाइड करके कट कर लेना है। तो चलिए इसे हम अब थ्री पार्ट्स में कट करेंगे। तो ये देखिए इस तरह से अब हमने इसको जो है फोल्ड कर लेना है और मेज़रमेंट करेंगे। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर मैं इसे सेवन सेवन इंच पर इस तरह से कट कर लूँगी, ठीक है। साढ़े छः छः इंच पर हम इसे कट करेंगे और ये इस तरह से हमारे थ्री पीस कट्ठे हो, कट हो जाएंगे। तो चलिए इन्हें कट कर लेते हैं। तो ये देखिए इस तरह से मैंने इनके पीसेस कट कर लिए हैं। अब हमने एक येलो और एक ग्रे कलर का पीस को आपस में इस तरह से सिलाई लगानी है, ठीक है। तो चलिए इन सभी पीसेस को हम एक दूसरे के साथ पहले एक एक बार सिलाई लगाते हैं और फिर आपस में लगाकर एक पट्टी को रेडी करेंगे। तो ये देखिए सभी पीसेस को मैंने यहाँ पर आपस में सील कर इकट्ठा कर लिया है और अब मैं यहाँ इसके नीचे आरकंडी लगा रही हूँ। तो मैं यहाँ पर एक आरकंडी का पीस इसके अकॉर्डिंग कट कर लिया है, जितनी हमारी इसकी जो है चौड़ाई लंबाई आई है उसके अकॉर्डिंग हमने यहाँ पर आरकंडी का एक पीस कट करके इस तरह से लगाएंगे। थ्री साइड से हमने इसके जो है पट्टी को लगा लेना है। एक साइड ओपन रखनी है जहाँ से हम इसे पलट कर सीधा कर लेंगे। तो चलिए इसी तरह से मैं इसकी थ्री साइड्स को कवर कर लेती हूँ। तो ये देखिए थ्री साइड्स को कवर करने के बाद अब हमने जो है ड्रेस को पलट कर सीधा कर लेना है। ये देखिए ओपन वाली साइड्स पर भी अब हम सीधा कर कर ऊपर की साइड्स को सिलाई को लगाएंगे। तो चलिए इसी तरह से मैं इसे बनाकर रेडी कर लेती हूँ। तो ये देखिए आप इस तरह से अंगूठे से बैठाएंगे तो ये पूरी अच्छे से पट्टी बैठ जाएगी। और ओपन साइड्स को मैंने जो है प्लेट सॉरी एक सिलाई लगा ली है। और अब मैं यहाँ पर इसकी मैचिंग के साथ की जो है लेस को इस तरह से लगा लेती हूँ।
तो चलिए इस लेस को भी लगा लेते हैं। लेस लगाने के बाद अब हमने जो है प्लेट्स बनानी है। प्लेट्स को हमने दोनों तरफ़ से कपड़े को बराबर उठाना है और एक के ऊपर एक देते जाना है। थोड़ा सा हमने बस एक पैर जितना फासला छोड़ना है जिससे कि हमारी प्लेट्स अच्छी और सुंदर बनेगी। तो प्लेट्स बनाने में सिर्फ़ इतना ही आपको ध्यान रखना है। अब ऊपर जो हमारा कमर आई है उसकी हमने दो सिलाइयाँ लगा ली हैं और जो ऊपर से है हम थोड़ा सा इसे कट करके क्लीन कर लेंगे ताकि जो है हम इस पर नेफा पट्टी लगाएँगे, उसमें बिल्कुल सफ़ाई सी आ जाएगी। तो चलिए अब इसको अब हम कवर करने के लिए नेफा पट्टी बनाएँगे। नेफा पट्टी लेंगे और उसे भी लगा लेंगे। तो यहाँ पर मैंने पट्टी को कट कर लिया है। उल्टी साइड से हमने इस पट्टी को लगाना है। तो नेफे के अकॉर्डिंग आप तो पट्टी को कट कर लें और दो इंच चौड़ा कट कर लें, ठीक है? देखिए पीछे की साइड से मैंने नेफा पट्टी लगा ली है। अब आगे की तरफ़ हम इसको फोल्ड करेंगे और इसमें जो है डोरी को डाल लेंगे। तो चलिए यहाँ पर मैं जो है इसमें डोरी डाल देती हूँ इस तरह से। तो चलिए डोरी बनाकर इसे रेडी कर लेते हैं। तो ये इस तरह से गोपाल जी का घेरा बनकर रेडी हो गया है। फोर से लेकर फाइव नंबर के laddu gopal ji की आप ये ड्रेस इजीली पहना सकते हैं। तो चलिए अब मैंने यहाँ पर एक seven inch by three inch का पीस कट कर लिया है इस तरह से। तो ये देखिए इसके साथ का मैंने जो है आरकंडी का पीस भी कट कर लिया है और इसकी ये चोली बनाएँगे हम इसकी, इसका भी हमने जो है मेज़रमेंट, इसका भी जो मेज़रमेंट हमने बराबर कट कर लेना है और आरकंडी के पीस को इस तरह से फोल्ड करेंगे, फिर एक बार इस तरह से फोल्ड करेंगे और फोल्डेड साइड से ऊपर की ओर एक तिरछा कट लगा लेंगे। छोटा सा आपको तिरछा सा कट लगाना है, बस उसे कट करने के बाद अब हमने इस कपड़े, इसे कपड़े के ऊपर रखेंगे और इसको सिलाई को लगा लेंगे। तो चलिए सिलाई लगाकर मैं आपको दिखाती हूँ, बहुत ही इजी है। बस जैसे मैं आपको दिखा रही हूँ ना उंगली से, ऐसे ही आपको सिलाई लगानी है। तो देखिए इस तरह से मैंने जो है सिलाई को लगा लेना है और अब हमने इसको जो है बीच सेंटर से कट कर लेना है। तो चलिए इसे कट कर लेते हैं। कॉर्नर की साइड हमने अच्छे से कट करना है ताकि पलट कर जब हमारा कॉर्नर है सही से निकल ले। इस तरह से आपको कपड़े को कट करना है, आरकंडी को कट नहीं करना है, ठीक है। या आपका तो चलिए इस तरह से इसे पलट करके सीधा कर लेंगे। एक्स्ट्रा कपड़े को हम कट कर लेंगे।
तो चलिए इस तरह से हम इसे जो है पलट करके सीधा कर लेते हैं। और साइडों से भी अब हम इसकी जो है सिलाई लगाकर इसे लेस से कवर कर लेंगे। तो इस तरह से ये जो है चोली बनकर रेडी हो जाएगी। तो इसे अब हम ड्रेस के साथ लगाएँगे। तो चलिए पहले हम चोली को अच्छे से रेडी कर लेते हैं। देखिए बहुत इजीली हमारा ये फोल्ड हो जाएगा और सिलाई भी बहुत इजीली लग जाएगी, ठीक है। तो चलिए सिलाई लगाते हैं। तो ये देखिए मैंने सिलाई लगा ली है और यहाँ से एक्स्ट्रा कपड़ा अब मैं कट कर दूँगी इस तरह से। तो अब बीच सेंटर में से हमने इसमें तिरछी सिलाई लगाकर चोली को रेडी कर लिया है और अब हमने ड्रेस के बीच सेंटर पर इस चोली को लगाना है। इस तरह से फोल्ड करेंगे, बीच सेंटर में इस तरह से चोली को रख लेंगे या आप निशान भी लगा सकते हैं यहाँ पे, दोनों में आपस का निशान लगाकर फिर आप लगाएंगे सिलाई तो ये रेडी हो जाएगी। तो इस तरह से हमारी जो है गोपाल जी की ड्रेस रेडी हो गई है। Thank you for watching. Radhe Radhe.